सदाबहार अभिनेत्री रेखा सत्तर के दशक पर जब बॉलीवुड में आई काम करने के लिए, अमिताभ बच्चन से एक एक्ट्रेस होने के नाते सीनियर होने की वजह से अपने प्यार को खुले दिल से इजहार करना उनके लिए मुमकिन नहीं था। अमिताभ की आंखों के सामने रेखा का प्यार हमेशा उभर कर आता था, तभी तो सिल्वर स्क्रीन पर जब ये फिल्मों में नजर आते थे, फिल्म राजा नटवर लाल की कहे या फिर करे सिलसिला उनकी आखिरी फिल्म की, इन्होंने अपनी मोहब्बत के हर एक अंदाज को पर्दे पर पेश किया है। लेकिन कहते हैं ना, फिल्मों की तरह ही होती है कई सितारों की जिंदगी, अधूरे रह जाते हैं प्यार के पंछी। राधा कृष्ण की तरह ही क्या अमिताभ और रेखा का प्यार था जो कभी एक दूसरे के साथ रहने के लिए बने ही नहीं थे। शादी के बंधन में बनना इनकी जिंदगी में लिखा ही नहीं था। मैं ये तो सिर्फ कहने की बात है, क्योंकि अमिताभ ने कभी भी रेखा के लिए प्यार को स्वीकार नहीं किया। राधा कृष्ण भी इनकी जोड़ी को कभी इसलिए नहीं कहा जा सकता, लेकिन रेखा ने खुले दिल से हमेशा अमिताभ के लिए प्यार का इजहार किया। अमिताभ के साथ अपने फिल्मी सफर पर सिलसिला फिल्म के साथ विराम लगाने वाली रेखा ने अपनी एक फिल्म से लोगों को खूब रुलाया था। रेखा के एक कैरेक्टर को आज भी याद कर लोग रो पड़ते हैं। उस कैरेक्टर की हम बात कर रहे हैं जिसमें रेखा को वाकई में असल जिंदगी की तरह पर्दे पर पति का प्यार कभी नसीब नहीं हुआ था। आइए जानते हैं इस स्पेशल रिपोर्ट के जरिए रेखा की जिंदगी की फिल्मी कहानी।
बॉलीवुड की एवरग्रीन ब्यूटी रेखा की बात की जाए तो रेखा एक ऐसी एक्ट्रेस है जिन्होंने हमेशा से ही अपने शानदार फिल्मी करियर से तारीफें बटोरी हैं। चलिए हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बता दें, हाल ही में रेखा के पुराने फिल्मी सफ़र को याद करते हुए एक रिपोर्ट में ये खबर छापी गई कि रेखा ने अपने फिल्मी सफ़र को दोबारा से नया आयाम दिया। रेखा ने फिल्मी सफ़र की नई से शुरुआत जब की थी तो वो कोई और नहीं बल्कि उनकी फिल्म खून भरी मांग थी, जिसे लेकर लोग काफ़ी ज़्यादा अलग तरह से उनसे डिमांड कर चुके थे। इसमें ट्रांसफॉर्मेशन रेखा का लोगों को चौंका गया था। बत्तीस साल पहले की बात है, उन्होंने अपनी फिल्मी करियर में सिक्का जमाते हुए साल उन्नीस सौ अट्ठासी में रिलीज होने वाली फिल्म खून भरी मांग में जब काम किया था। इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था राकेश रोशन, ऋतिक रोशन के पिता ने। फिल्म में रेखा के पति का किरदार निभाया था कबीर बेदी ने। सोनू वालिया शत्रुघ्न सिन्हा इस फिल्म में लीड रोल प्ले करते नजर आए थे। इस फिल्म में रेखा के किरदार की काफी तारीफ हुई। अस्सी के दशक की याद अगर की जाए तो बात लोग नहीं भूल पाते हैं रेखा के इस ट्रांसफॉर्मेशन को।
रियल लाइफ में भी rekha कीज़िंदगी कुछ ऐसी ही थी। शादीशुदा जिंदगी में कभी भी खुशी उपलब्ध नहीं कर पाई थी रेखा, जिसके कारण शादी का उनका ये रिश्ता फिल्मी सफ़र को लेकर काफ़ी ज़्यादा तकलीफ भरा था। ये उनका दोबारा से कमबैक था। उस वक्त के कमबैक के बाद रेखा कभी पीछे मुड़कर नहीं देखती नजर आई। रेखा के लिए वो फिल्म सुपर डुपर हिट उनकी करियर के लिए फैसला साबित हुआ। इस फिल्म के लिए रेखा की काफ़ी तारीफें भी हुई। NEXT9NEWS रूम से तृप्ति की रिपोर्ट।
जी हाँ, फिल्म खून भरी मांग की तरह ही रियल लाइफ में भी मुकेश अग्रवाल के साथ शादी के एक साल के अंदर ही रेखा हमेशा उनसे अलग रह गई और काफी इल्जाम उन पर लगे। इस फिल्म में कबीर बेदी उनके अपोजिट पति के रोल में नजर आए थे उनके लिए, लेकिन रिश्ता काफी तकलीफ भरा था इस फिल्म में भी। खैर, वक्त हो गया है यहीं पर एवरग्रीन ब्यूटी रेखा की खास फिल्मी सफर के साथ विदा लेने का। अगली बार लौटेंगे ऐसी ही फिल्मी दुनिया की तमाम रहस्यमयी किस्से और दिलचस्प कहानियां आपके बीच पेश करने के लिए। देखते रहें NEXT9NEWS और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।